नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं फिर वापस आ गया हूं आपके सामने एक नई YouTube वीडियो के साथ। गाइस, अगर आप वीडियो का मेन हिस्सा देखना चाहते हैं तो वीडियो को थोड़ा सा स्किप करके आगे बढ़ाएं और सीधे वीडियो की मेन भाग पर पहुंचें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रहेगी रिक्वेस्ट, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके मेरे आने वाली वीडियोज़ की। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो को देखते हैं, फिर करते हैं वीडियो के बारे में अंतिम भाग में।
प्रोवाइड करते थे, फाइनेंस प्रोवाइड करते थे, ट्रेनिंग वगैरह करते थे। हालांकि वो पहले भी बड़े रेन इन हो रहे थे नाइन इलेवन के बाद, लेकिन Mumbai की टेररिज्म के बाद आप समझें उनकी हत्या हो गई, उनका खात्मा हो गया, उनका तमाम कॉज जो था, उनकी तमाम शक्ल सूरत जो थी वो तबाह हो गई। अच्छा, मैं ये क्यों कह रहा हूँ, इसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है कि बावजूद हकीकत यह है कि नाइन इलेवन के बाद हिंदुस्तान को बहुत मौका मिला और हिंदुस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने कश्मीर को इंटरनेशनल टेररिज्म के साथ जोड़ा और उसमें उनको बहुत कामयाबी हुई। पहली दफ़ा उनको एक बहुत विजिबल सक्सेस मिली कश्मीर को एक दहशतगर्दी के लेंस से डिफ़ाइन करने के लिए। लेकिन चूंकि कश्मीर एक पुराना इशू चला आ रहा था 1947-48 से, और चूंकि कश्मीर में बेसिक आर्गूमेंट ये था कि यहाँ पर एक ऑक्यूपेशन फोर्स है, ये एक डिस्प्यूटेड इंटरनेशनली डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, इंटरनेशनल डिस्प्यूट है, लॉन्ग एग्जिस्टेंस का जो साठ साल प्लस से चला आ रहा था, और यहाँ पर जो फोर्सेस ऑफ ऑक्यूपेशन है उसके ख़िलाफ़ एक आर्म्ड रेजिस्टेंस करने का लोगों को या उनके सपोर्टर्स को हक हासिल है। और अक़वाम मुत्तहिदा की ऐसी बहुत सी रेजोल्यूशंस हैं, स्टेटमेंट्स हैं, बहुत सा लिटरेचर है, बहुत सा आर्गूमेंट है अक़वाम मुत्तहिदा के पूरे लिटरेचर के अंदर, पूरे स्ट्रक्चर के अंदर, जो ये कहता है कि जब कोई लोग ऑप्रेस्ड हैं, सब्जुगेटेड हैं, कंट्रोल्ड हैं, जब लीगल स्टेटस उनका ठीक तरह से डिटरमिन नहीं हुआ, तो उनको ये हक हासिल है और उनके सपोर्टर्स को ये हक हासिल है कि वो अपनी आज़ादी की खातर या अपनी रेजिस्टेंस की खातर हथियार उठा सकते हैं, वेपन का इस्तेमाल कर सकते हैं। So there was a sense of legitimacy to the militancy and to the जो एक आर्म्ड स्ट्रगल थी कश्मीरियों की और जो वो ग्रुप्स थे वहाँ एक थी, वो ख़त्म हो गई। Mumbai के बाद वो चैप्टर आप समझें बंद हो गया, जिसको नहीं समझ आई उसको देर लगी होगी समझते हुए, लेकिन बेसिकली कश्मीर में जिहाद का जो पूरा एक स्कोप था, उसकी जो एक पूरी पॉसिबिलिटी थी, वो उसको एक हमेशा के लिए वो चैप्टर बंद हो गया और उसको एक बहुत सीरियस किस्म का सेटबैक जो है वहाँ पे मिला, जिसके बाद ये चीज़ कंटिन्यू नहीं कर सकते। ठीक, अब इसको आप देखें कि सो हाफिज़ सईद और कंपनी जितने भी लोग थे ये बेसिकली उस पॉइंट के बाद ये यतीम हो जाते हैं। ठीक है, Mumbai की दहशतगर्दी के बाद ये लोग यतीम हो जाते हैं। Mumbai के अंदर से जो नैरेटिव निकलता है इस्लामिक इस्लामिस्ट टेररिज्म का, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, बिकॉज जो दहशतगर्द Mumbai के मेट्रोपोलिस के ऊपर, उसके बिजनेस डिस्ट्रिक्ट के ऊपर हमला करते हैं, उसके ट्रेन टर्मिनस पे हमला करते हैं, वो कोई हिंदुस्तान की ऑक्यूपेशन फोर्सेज और सिक्योरिटी एपरेटस पे हमला नहीं कर रहे, बल्कि वो वहाँ पर मासूम, निहत्थे, इनोसेंट लोगों के ऊपर, टूरिस्ट के ऊपर, बिजनेसमैन के ऊपर, बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स के ऊपर, कॉर्पोरेट पर्सनालिटीज़ के ऊपर हमला कर रहे हैं, उनका खून जो है बहा रहे हैं। और उन्होंने इंटरनेशनल टूरिस्ट को भी टारगेट किया, जिसमें अमरीकी भी थे, जिसमें यहूदी भी थे, जिसमें इसराइल के लोग भी थे। और एक बहुत ही अजीब चीज़ है कि उन्होंने एक सिनागोग के ऊपर, जो यहूदियों की इबादत गाह है, उसके ऊपर भी उन्होंने हमला कर दिया। तो बेसिकली उन्होंने अपने इस एक्ट से वो जो पुराना एक इस्लामोफोबिक या एक इस्लाम इस्लामिस्ट टेररिज्म का जो आर्गूमेंट था कि ये यहूद सनूद के ख़िलाफ़ हैं, जिसमें यह है कि जी ये जो मुस्लिम टेररिस्ट हैं पाकिस्तानी ओरिजिन के ख़ास करके, ये हिंदुओं के भी ख़िलाफ़ हैं और ये यहूदियों के भी ख़िलाफ़ हैं और मगरब के तो हैं ही ख़िलाफ़ है। तो वो तीनों चीज़ें जो हैं वहाँ पर आपको इकट्ठी होकर नज़र आती हैं और एक बहुत बड़ी वहाँ पर नैरेटिव जो है वो शेप होती है। ठीक, अब और आगे चलते हैं, क्योंकि मैंने ये जो पीस आपको कहा है हाफिज़ सईद अल्बाट्रोस ऑन पाकिस्तान नेक, जिसकी खातिर मैं चाह रहा हूँ कि आप इसको पढ़ें, इसको पढ़े बगैर आपको बात नहीं समझ आई। जो एविडेंस हिंदुस्तान ने प्रेजेंट की दुनिया के सामने, वो एविडेंस बड़ी कमज़ोर थी linking Hafiz Saeed and company and all these groups with the with Mumbai terrorism. ठीक, इसमें thanks to WikiLeaks and and Julian Assange, जिसको बरतानिया ने गिरफ्तार कर रखा है और अमेरिका में एक्सपेट्रिएट उसको करने की कोशिश हो रही है कि अमेरिका उसको भेज दिया जाए, जूलियन असांज की विकी लीक्स की वजह से मेरे हाथ टी सी ए रघुवान का, जो उस वक्त एडिशनल सेक्रेटरी थे हिंदुस्तान के फॉरेन ऑफिस के 2009 में, उन्होंने 24 अगस्त 2009 में उन्होंने एक केबल भेजा। केबल का इमीडिएट बैकग्राउंड ये था कि उस केबल में ये कहा गया कि जब तक पाकिस्तान ये प्रोसिक्यूशन नहीं करेगा हाफिज़ सईद इन कंपनी के ख़िलाफ़, उतनी देर तक हिंदुस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात इंप्रूव नहीं हो सकते। हिंदुस्तान पाकिस्तान से बात नहीं करना चाह रहा था, सफारती ताल्लुकात को आगे नहीं बढ़ा रहा था। अमेरिकन्स जो है उस वक्त चूँकि पाकिस्तान के साथ बहुत इन्वॉल्व थे, वो कह रहे थे कि इसको रिलेशनशिप को आगे बढ़ाएं, नॉर्मलाइज करें रिलेशनशिप को। तो टी सी ए रघुवन, और बड़े ये बड़े डिसेंट बड़े पढ़े लिखे आदमी, ये पाकिस्तान में बाद में हाई कमिश्नर रहे हिंदुस्तान के, मैंने इनके साथ बहुत इंटरेक्ट किया है, इन्होंने किताब भी लिखी है, किताब भी लिखी पीपल नेक्स्ट डोर, शायद एक से ज़्यादा किताबें लिख चुके हैं। So very decent man, very educated man, very sophisticated man. बल इनका जो केबल था, उस केबल में ये जो केबल भेजा गया चौबीस अगस्त का, ये अमेरिका की हुकूमत को भेजा गया, चीन की हुकूमत को भेजा गया, रशिया की गवर्नमेंट को भेजा गया, अक़वाम मुत्तहिदा के बेतहाशा डिपार्टमेंट्स को भेजा गया, सिक्योरिटी काउंसिल को भेजा गया, सारे मेम्बरान को भेजा गया, सी आई ए को भेजा गया, अब रशियन इंटेलिजेंस, चाइनीज़ इंटेलिजेंस, पता नहीं जो जो दुनिया में एक मैटर कर सकता था इदारा, जो स्टेक होल्डर था दुनिया का, उसको ये केबल भेजा गया। ठीक है, ये केबल पाकिस्तान में ऐसी पब्लिकेशन हमारे सामने आ चुकी है कि लोग ज़रूर गए, मैं ये नहीं डिनाई कर रहा, यहाँ से दस लोग जो हैं वो गए, वो बोट में गए और उस बोट के अंदर एक ऐसा इंजन लगा हुआ था जिसके ऊपर बाकायदा एक नंबर था, और वो जो इंजन था, जो मोटर थी उसकी यामाहा की या समथिंग, वो मोटर जापान से इंपोर्ट हुई और वो बाकायदा लाहौर में एक ट्रेडर ने ब्रांडथ रोड के लिए इंपोर्ट की और वो मोटर वहाँ से ख़रीदी गई, वो मोटर उस बोट में लगी और उसके बाद जो हमला आवर थे उन्होंने उस मोटर बोट को, वो जो मोटर थी यामाहा की इंजन जो था बोट का, उसको Mumbai के समुंदर के करीबी साहिल में कहीं उन्होंने फेंक भी दिया। वहाँ से फिर वो इंडियन इन्वेस्टिगेटर्स को मिल भी गई और उसका गालिबन नंबर वंबर जो था वो भी उनको वहाँ से मिल गया। अब ये भी बड़ी दिलचस्पी की वैसे बात है कि ये किस किस्म के ट्रेंड दहशतगर्द थे या जो भी थे ये, जिन्होंने ये सारी एविडेंस एक तरह से वहाँ प्लांट भी की। बहरहाल किस्सा मुख्तसर ये है कि आर्गूमेंट ये बना कि ये एक कटवे ग्रुप था, पाकिस्तान में ऐसे दहशतगर्द हैं जो हिंदुस्तान चले गए, उन्होंने एक निहत्थे शहरियों को मारा और इंडियन इस्टेब्लिशमेंट कन्विंस थी कि हाफिज़ सईद ने मुंबई किया कि उसके साथ लोगों ने मुंबई किया। हाफिज़ सईद का जो रियल जुर्म था इंडियन इस्टेब्लिशमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये था कि हाफिज़ सईद पाकिस्तान की कश्मीर की जो मिलिटेंट पॉलिसी थी, जो जिहाद पॉलिसी थी, उसका सिंबल था। उसकी एक्सिक्यूशन करने का उसने वो सेटअप क्रिएट किया जो कश्मीर के अंदर पाकिस्तान की जिहाद पॉलिसी को बढ़ाता था। वो एसेट्स क्रिएट किए, वो सेटअप क्रिएट किया जिसको कभी लश्कर तैयबा कहा गया, जिसको कुछ और कहा गया बाद में। और ये कि वो उसका सिंबल भी था और उसका एक्सिक्यूशनर भी था। और जब आप उसको पाकिस्तान ही के हाथों कन्विक्ट करवाते हैं, पनिश करवाते हैं, तो दर हकीकत आप कश्मीर का चैप्टर वगैरह जो है वो आप बंद करते हैं। और ये तकरीबन तकरीबन ये आप चैप्टर, मैं इसमें कोई मुझे हर्ज नहीं है कहने में कि इंडियन इस्टेब्लिशमेंट या इंडिया का जो गोल्स थे वो उस हवाले से अचीव हो गए हैं। ठीक, चलो ये तो हो गई बात। लेकिन हाफिज़ सईद जो है उसका फ्यूचर नहीं है इम्पोर्टेंट। मैं कहूँगा कि हाफिज़ सईद एक शख्स है, एक इंसान है, वो आज है वो कल नहीं होगा, उसके साथ बाकी लोग भी। असल में जो चीज़ मैं यहाँ आपके सामने रखना चाहता हूँ फैटफ के हवाले से, जो मैंने पीस आपको कहा है पढ़ने के लिए, टारगेट हाफिज़ सईद नहीं है, टारगेट है दो चार चीज़ें। टारगेट है स्टेट ऑफ पाकिस्तान, पहली बात। टारगेट है पाकिस्तान की स्ट्रेटिजिक जो सिचुएशन है, पाकिस्तान की जो स्ट्रेटिजिक इंटरेस्ट हैं स्टेट ऑफ पाकिस्तान के, स्टेट ऑफ पाकिस्तान का जो इंटरनेशनल पोस्चर है, उसकी जो इंटरनेशनल कैपेबिलिटी है, जो उसकी इंटरनेशनल कनेक्टिविटी है, जो वो दुनिया में उसके जो रिलेशनशिप्स हैं, उसने ट्रेड कैसे कंडक्ट करना है, उसने अपने स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात कैसे रखने हैं, उसने अपना नेबरहुड कैसे मेंटेन करना है, उसने अफगानिस्तान में क्या करना है, ये सब चीज़ें जो हैं ये टारगेट हैं, ये पाकिस्तान के इंटरेस्ट टारगेट हैं। और इसमें एक और चीज़ जो है वो ये कि अब पाकिस्तान का जो इंटरनल पॉलिटिकल बैलेंस है कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ का आपस में किस किस्म का रिलेशनशिप होगा, आपस में क्या रिलेशनशिप होगा, पाकिस्तान में हुकूमत कौन करेगा, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ का क्या रिलेशनशिप होगा। हमने देखा कि 2013 के इलेक्शन से लेकर 2018 तक।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो दोस्तों पाकिस्तान के इस पत्रकार ने मुंबई हमले को लेकर पहली बार, मतलब मैंने पाकिस्तान की मीडिया में ऐसा वीडियो देखा है जिसमें ये एक्सेप्ट कर रहा है कि पाकिस्तान से एक बोट गई थी जिसका इंजन मेड इन जापान था, दस लोग गए थे और पाकिस्तान की तरफ से ही वो अटैक हुआ है। मतलब इसने इस तरीके की बातें कही हैं इस वीडियो में, जो कि पाकिस्तान की तरफ से आम तौर पर ऐसे वीडियो नहीं आते हैं। और आपको बता दूं कि पाकिस्तान के मीडिया वाले ये तक बातें कर चुके हैं कि जो अजमल कसाब है वो अमर सिंह है, वो हिंदू है, वो आरएसएस का है, और ऐसी ही बातें कुछ की थी दिग्विजय सिंह ने। तो दोस्तों, पाकिस्तान का ये पत्रकार बेसिकली बातें कर रहा था कि जो हाफिज़ सईद है वो पाकिस्तान के लिए अब बन चुका है बोझ, और हाफिज़ सईद की वजह से पाकिस्तान एफएटीएफ में काफ़ी लंबे समय से फंसा हुआ है। आपको बता दूं, एफएटीएफ में पाकिस्तान पिछले चार सालों से फंसा हुआ है और मेरे हिसाब से मुझे समझ में नहीं आ रहा ये एफएटीएफ पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट क्यों नहीं करता। चार साल हो गए, इस हिसाब से तो पाकिस्तान का ब्लैक लिस्टेड होना बनता है। तो दोस्तों, पाकिस्तान के इस पत्रकार ने आपने देखा बातें की Mumbai अटैक को लेकर, और बहुत मतलब ऐसा बातें कर रहा था कि जैसे कि मतलब ये काफ़ी इसको दिल दुख हुआ है। हालांकि इसको दुख ये हुआ है कि पाकिस्तान चार सालों से फंसा हुआ है और हाफिज़ सईद की वजह से पाकिस्तान हमेशा बैकफुट बैकफुट पर है इंटरनेशनली प्लेटफॉर्म पे, जो बड़े बड़े प्लेटफॉर्म है, और India ने भी अच्छा खासा आइसोलेट किया है इस वजह से। आपको पता होगा हाफिज़ सईद के अब कोई नए वीडियो भी नहीं आते। हाफिज़ सईद पर अभी एक कातिलाना हमला भी हुआ था और उस हमले के पीछे तो मुझे लगता है पाकिस्तान की एजेंसी ही थी। पाकिस्तान की एजेंसी हाफिज़ सईद को मारना चाहती है, जिससे हाफिज़ सईद मरे तो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे India के पास कोई दूसरा ऑप्शन ना रह जाए कि अब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसका नाम लें। तो पाकिस्तान की फोर्सेस अब हाफिज़ सईद को मारना चाह रही हैं क्योंकि वो उनके लिए बन चुका है बोझ, मुझे तो ऐसा लगता है। और भारत हाफिज़ सईद को नहीं मारेगा क्योंकि भारत हाफिज़ सईद से इतना एडवांटेज ले रहा है अब इंटरनेशनली प्लेटफॉर्म में पाकिस्तान को जिस तरीके से नुकसान पहुंचा रहा है, क्योंकि हाफिज़ सईद तो हमारे लिए मर जाएगा तो हमारा नुकसान इस समय ज़्यादा है। हमें हालांकि हम चाहते हैं कि कमीना मरे, दर्दनाक मौत मरे, क्योंकि इतने सारे लोगों का कातिल है वो। लेकिन अभी दोस्तों अगर दिमाग लगाएं तो हाफिज़ सईद हमारे लिए ज़िंदा रहना ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस पत्रकार ने इतनी मतलब सेंसिबल बातें शायद मैंने पहली बार पाकिस्तानी मीडिया से सुनी है। हालांकि ये पत्रकार भी मतलब आप समझ लें कि बड़ा ही मतलब वैसा ही टाइप का है, अब कर रहा है बातें, कभी-कभी कर देते हैं लोग, सही बात भी कर देते हैं। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो comment बॉक्स में लिखा, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिले। मेरे हिसाब से आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा, इस वजह से मेरे वीडियो चल नहीं रहे हैं, व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको नोटिफिकेशन मिलेगा तो मेरे कुछ व्यूज़ बनेंगे, जिससे मेरा मन लगेगा और नए वीडियो डालने के लिए।